दोस्तो होता क्या है कि ज़ादा तरोगों में ऐसा दिखा गया है कि जब केस बनते हैं अब केस भी अलग-अलग तरा से बनते हैं किसी को पुलिस ने पकड़ा, किसी को पकड़ा कृम ब्रांच ने अब इसमें क्या होता है कि अगर commercial quantity आपकी बेल जल्दी से होगी नहीं सालों साल आपको जेल में रहना पड़ सकता है उसके बाद जाके बेल होगी दोस्तों NDPS केस में NDPS एक ऐसा केस है दोस्तों जिसके अंदर की conviction rate बहुत हाई है मतलब कि आप जब बेल ले भी लेते हो तो उसके बाद सजा होने के chances बहुत जादा दोस्तों रहते हैं अब होता क्या है कि इसमें केस तो आप लड़ते हो या फिर अपने वकील साहब से केस तो लड़वाते हो बड़ केस को बड़ा हलका छोड़ देते हो ये कोई मार्कमीट का दोस्तों केस नहीं होता है NDPS NDPS एक ऐसा केस है जिसके अंदर आपने तोड़ी सीवी गलती की तोड़ी सीवी ढील भरती तो दोस्तों सजा पकी है और पहली बात तो इस केस में जल्दी से लोगों को बेल मिलती नहीं और जिनको बेल मिल भी जाती है तो वो ठीक से केस लड़ते नहीं और ठीक से केस लड़ोगे नहीं तो conviction आपका होई जाएगा अब दोस्तो होता क्या है कि ज़्यादा तर लोगों में ऐसा दिखा गया है कि जब केस बनते हैं अब केस भी अलग-लग तरह से बनते हैं किसी को पुलिस ने पकड़ा, किसी को पकड़ा क्राइम ब्रांच ने, किसी को पकड़ती है NIA, National Investigating Agency जो हमारी है या कई बार मैंने देखा है कि डिरेक्टरेट और रेविन्यू इंटेलिजेंस से भी लोगों पास नोडिस पोचते हैं अलग-लग तरह से NCB पकड़ लेती है, तो ऐसे कई अलग-लग एजिंसीज हैं, जहां से कि देखा जाए तो केस आपके अगेंस दर्ज होता है और ऐसे मामलों में आपको जेल भेज दिया जाता है, यहां बहुत बड़ा जो रोल प्ले होता है, वो है क्वांटिटी का तो मैं ऐसी 5 गलतियां आज आपको बताऊंगा, जो 5 गलतियां आपको करनी नहीं है अपने केस में, अगर आप करते हैं तो उसका बहुत बड़ा खामी आजा, आपको भुगतना पड़ सकता है, बेल तो चलो जल्दी साब की होगी नहीं, साथ-साथ में conviction rate है, तो conviction भी आपको हो सकता है, सजा आपको हो सकती है, तो क्या पाँच गलति ना करें, उन सब को जानने के लिए दोस्तो बने रही है हमारे इस वीजियो के साथ, दोस्तो NDPS, NDPS का मतलब क्या है, NDPS Act ये कब आया है, तो पहले आप ये जानिए, कि Narcotic Drug and Psychotropic Substance Act 1985 का है, ये कोई अभी का क होते हैं, उनकी रोक थाम के लिए ही इस Act को अस्तित्व में लाया गया था, और जब Act ये अस्तित्व में दोस्तो आया, तो उसके बाद से ही नजाने कितने ही गरफतारिया हुई, कितने ही conviction हुए, कितने ही लोगों को सजा हुई, दोस्तो अगर ये वीडियो आपको परें, साथ में लगा बेल एकन जरूर दबा दें, ताकि इसी तरह की Legal Awareness की वीडियो आप तक पोच सकें सबसे पहले, जल्दी से इसमें बेल नहीं होती उन लोगों की, जिन पर देखा जाए तो Commercial Quantity के Charges है, Commercial Quantity में अगर दोस्तो आपका नाम आ गया NDPS के मामले में, तो आ आपके लिए बेल लेने के रास्ते बहुत ही टफ, बहुत मुश्किल हो जाते हैं, क्योंकि उन मामलों को प्रूव करना पड़ेगा, जल्दी से प्रूव होता नहीं, सबसे पहली समझे दोस्तों क्या होती है, पहले आप ये समझें, वो है Quantity, Quantity तीन है, Small Quantity, Intermediate Quantity और Commercial Quantity ये हर चीज़ की अलग-अलग है, वो मैं आपको बताने पर आऊँगा, तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, उसके कहोगे, तो उसकी PDF जो बनती है पुरी लिस्ट, वो हम नीचे, Description Box में डाल दूगा, या फिर बहुत जल्दी अलग-अलग चीज़ों पर भी हम वीड जीली हो जाती है, इंटरमीडियेट वालों को भी बेल थोड़ा देर से ही मिलती है, तो quantity को समझना चाहिए आपको, commercial quantity में आप पकड़े गए हो, आप सोच रहे हो, मैं तो बस आज गया हूँ, दो मेने भी जिल से वारा जाऊँगा, ऐसा नहीं होता दोस्तों, आपके वकि Conviction Rate दोस्तों बहुत हाई है, Conviction Rate का मतलब कि आपको पहले पकड़ा गया, जेल में डाल दिया, उसके बाद सजा बुल जाती है, बहुत सारे लोगों को, सजा बुलती ही है इसके अंदर, तो Conviction Rate हाई इसलिए है, कि यहाँ पर ऐसा मानना है, ऐसा देखना है, कि जो लोग का बना देते हैं, कि उसके अंदर, आपकी कोई निकलने गुंजाईश वो लोग छोड़ते नहीं, बढ़ हाँ, कम या बहुत सारी होती है, जैसे कि इंडेपेंडेंट विटनेस का ना होना, पबलिक विटनेस का ना होना, रिकवरी, परसनल कार, मतलब प्राइवेट कार से करना, सेक्शन 50 तो दोस्तों सभी कुलिस वाले समझ चुके हैं कि सेक्शन 50 पर अब्जेशन आए गए आएगा, तो उसको बहुत पकी तरह से बनाई जाती है, कई बार लोग जो जूटे केसों में फस जाते हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूं कि वो नहीं फसने चाहिए, उनक अगर डिफेंस मजबूत होना चाहिए, तो आपको देखना पड़ेगा, कन्विक्शन रेट बहुत हाई है, तो ट्राइल को विशेश रूप से ध्यान देना, वरना बेल तो ले लोगे, बट दुबारा जेल जाना होगा और फस जाओगे, अब इंवस्टिगेशन जो होती है, चार्शीट लग गई, तो आपको लगता है कि मेरी इंवस्टिगेशन हो गई, अब मुझे बेल लगानी चाहिए, दोस्तो ऐसा नहीं है, एफसल पेंडिंग है, एफसल पेंडिंग ही रह जाती है, बहुत बहुत वक्त तक अगर आपके वकील साहब ने बहुत एक्टि साहब वो सुन रहे हैं, या फिर कोई भी ऐसे लॉइस प्रेंट सुन रहे हैं, जो जानना चाहते हैं नडिपेस के बारे में, तो मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, आपके पास कोई ऐसा कर केस आता है, तो अपने ट्राइल को धियान दे, एफसल रिपोर्ट जल्दी मं जाना है, एफसल हाला कि आपके फिवर में कम ही आएगी, हमेशा आपके अगेंस्टी आएगी, क्योंकि जो पकड़ा गया, अभी बात यहां आती है, कि जो पकड़ा गया, उसको अगर उसकी रिपोर्ट जो भी आएगी, आप एडमिट कर लोगे, आपके पकड़ा गया बेल के पीछे पड़े रहते हैं। जाएंगे ये मान लीजिए सजा की तरह ही आपनी जेल काटोगे पर बेल जल्दी से नहीं होगी। आपको डरना नहीं चाहिए। आपको अपनी एप्लिकेशन जो भी आपको लगे सही है। लगानी चाहिए। 91 की एप्लिकेशन लगाओ, 311 की एप्लिकेशन लगाओ, इन सब पर डेटेल वीडियो मैंने अपने इस सेनल पे बनाई हुई है। वो सब वीडियो से आप देखोगे, बहुत कुछ आपको सीखने हों मिलेगे। आपको लेना जरूर है, वरना आपके साथ समस्या हो सकती है, प्रबलम हो सकती है, और सालो साल आपको जेल में काटने पर सकती है। कोई भी किसी तरह का सवाल है, NDPS केस को लेकर, NDPS के बारे में कुछ भी जान करें चाते हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और सवाल पूछे अपने यहां में वट्सेप करें, कोई भी सजेशन चाते हैं, सजेशन आप ले सकते हैं, हो सकता है कि हमारी सजेशन आपको किसी बहुत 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 शुक्त हमारे इस वीडियो के साथ बने रहने के लिए